आज हम फेस्जोन के इस एपिसोड में जानने बाले है WhatsApp के डिलीट मेसेज कैसे देखे WhatsApp पर डिलीट मेसेज को कैसे पड़े अब कोई भी यूजर WhatsApp पर अपने सेंड किये मेसेज को डिलीट कर सकता है लेकिन WhatsApp का ये नया फीचर किसी काम का नहीं है क्योंकि अगर किसी ने WhatsApp पर से डखिया मेसेज डिलीट कर दिया है तो भी डिलीट किये मेसेज को इस ट्रिक से पड़ सकते हैं तो WhatsApp का नया फीचर क्या है और क्यों वो फीचर काम का नहीं है चलिए जानते है WhatsApp यूजर को हमेशा से ये परेशानी रहती थी कि वह WhatsApp पर भेजे गए मैसेज को डिलीट नहीं कर पाते थी क्यूंकि कई बार यूजर से गलती से ऐसे में सेज सेंड हो जाते थे जिन्हें वो नहीं भेजना चाहते थे तो ऐसे में ये चीज यूजर को परिशान करती थी लेकिन हाली में WhatsApp में ने एक ऐसा फीचर लांच किया है जिसमें यूजर अपने सेंड किये मैसेज को डिलीट कर सकता है अगर आपने किसी के मैसेज को नहीं पढ़ा है तो मैसेज भेजने वाला यूजर 7 मिनिट के अंदर आपको भेजे गए मैसेज को डिलीट कर सकता है इस feature के आने से user काफी खुश है क्यूंकि अगर गलती से भी कोई message send हो जाता है तो इस में कोई दिक्कत की बात नहीं है आप उस message को delete कर सकते हैं WhatsApp के इस feature से तो user खुश है लेकिन आपको बता दे कि WhatsApp का ये feature किसी काम का नहीं रहे गया है क्यूंकि Play Store में ऐसे app सुपलब्ध है जो delete किये हुए message को पढ़ने का मौका दे रहे है अगर आप भी WhatsApp user है तो आज हम आपको ऐसी track बताने जा रहे है जिससे अगर किसी ने आपको भीजा हुआ mess ज़र delete कर दिया है तो आप इस track के जरिये उसके delete किये message को भी पढ़ सकते हैं सबसे पहले आपको अपने smartphone के Play Store में जाना है इसके बाद search box में timeline search करना है इस search करने पर आपको timeline notification higher tree नाम की app अपने smartphone में install कर लेना है इस app को install करते समय आपको smartphone के notification access को enable करना होगा तो इसे उन कर दे इसके बाद एक smartphone की screen पर एक message दिखाई देगा उसमें ओके पर click कर दे अब आप किसी के delete किये गए message आराम से पढ़ सकते हैं जब भी कोई आपको message send करके delete करता है तो own message का आप timeline app open करके पर सकते हैं आपको play store में इस तरह के app और भी मिल जाएंगे लेकिन timeline app search में काम कर रहा है तो whatsapp पर delete message को कैसे पढ़े इस सवाल का जबाब भी आपको मिल गया होगा और इस तरह whatsapp का ये नया feature किसी काम का नहीं रह गया है क्यूंकि user message को delete करने के बाद भी उस message को पढ़ सकते हैं तो आपको अगर ये video interesting लगता है तो like करना मत भूलना और ऐसे ही interesting video देखने के लिए हमारे channel को जरूर subscribe करें